जयन्ती मंगला काली भद्रे काली कृपाले नी दुर्गाशमा शिवादाती स्वाहा शुदा नमस्तुते नमस्कार मैं रूपाशर्मा जन्सेवा लोपी समती संसा की फाउंडर और इस नौरात्री में जन्सेवा की तरफ से हिंदुस्तान की कोने कोने में शेवा पहुँच रही है और सेवा की जा रही है मैं नहीं कर रही हूँ यह सब जन सेवा के साथ लोग जुड़के यह शेवाएं दे रहे हैं तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, बहुत कुछन शेवी की बात है कि गर्व होता है मुझे कि आप जैसे लोग हमारे साथ जुड़े हैं और आपको सबसे बड़ा सप्राइज तुम्हें अभी दे रही हूँ कि जन सेवा के कारियों को देखते हुए और जन सेवा की सची सेवा को देखते हुए हिंदुस्तान के कुछ ऐसी महिलाएं जिन्हों ने अपने दम पे मुकाम बनाया है और एक अच्छे पोस्ट पे अच्छे लेवल पे खड़े होकर जन सेवा के साथ सेवा करने के लिए आ रही है और अश्टमी या नौमी ये दो दिन में ये लोग यहाँ पे आ रही है हमारे मातारानी का सिंगार देखने और दर राशपुरोहिज जी आपको शरला राशपुरोहिज जी को थोड़ी सा मैं थोड़ा सा डिटेल बताना चाहती हूं कि ये एक छोटे से गाउं से हैं और आज भी इतने बड़े पोश्पे होके वो अपने संस्कृती अपने संस्कार और अपने समाज के साथ में खड़े होक और लोगों की सेवा भी करती हैं और जो एक परिवार के साथ समर्पित होते हैं और ऐसा अपने परिवार को भी टाइम दे रही हैं तो इनके लिए मैं इनको शुपकामनाय देती हूं और ये एस्टुमी के दिन आने वाली हैं इन्होंने मुझे कॉल किया कि रूपा जी हम आपकी सेवा देखते हैं हमें बहुत अच्छा लगता है और मैं आपके साथ जुड के सेवा करना चाहती हूं और सबसे पहले कि आपकी मातारानी ने मुझे मोह लिया है उनका शिंगार देखने हम आएंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप आ रहे हो और मेरे अच्छपन में खतम हो गए थे एक भाई और रश्मी जी नोने पढ़ाई कैसे की अभी बहुत बड़ी डिटेल हो जाएगी लेकिन इन्होंने अपने भाई को समभाला भाई आज एक एरपोर्ट में बहुत बड़ा मतलब एरपोर्ट में पाइलेट हैं और खुद एक त्र अच्छपन में और रश्मी जी डेर सारी शुपकामना है और यह भी आ रही है एस्टमी और यहां नौमी पे हमारे यहां पे मातारानी के दर्सन करने और उत्राखंड में वह अपनी तरब से बंडारा जनसेवा की तरब से कर रही हैं यह जनसेवा के लिए बहुत घरुकी बात है साउद बैंगलोर से रीमा शेटी जी इनकी भी छोटा सा में इनका भी इनका भी बताना चाहूंगी कि इन्होंने कैसे लाइफ को सुरू किया है यह शादी इनकी हुई और शादी बाद इनके हस्बेंट इनको छोड़के चले जाते हैं और यह हैं medical college की director और doctor भी है इन्होंने फिर उसके बाद पढ़ाई तो की थी फिर वापस से पढ़ाई शुरू की लोगों से लड़ा भी अपने समाज को जवाब दिया और उसके बाद उन्होंने अमेरिका जाके पढ़ाई complete करके आने के बाद बैंगलोर में इन्होंने अपना hospital खोला medical college किया और free सेवा जिसके पास कोई तकलीफ है problem है उनके लिए फ्री करती है और मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि आप भी हमारे पास आ रहे हमारे छोटे से गरीब खाने में आ रहे हो तरसन करने माताक जी के और जन सेवा के साथ जुर के कारी करना चाहते हो तो मुझे बहुत अच्छा लगा थैंक्यू शो मच अरीमा शेटी जी यूपी उत्तर प्रदेश से प्रतिमा पांडे MBBS डॉक्टर हैं इनको हम इनकी जितनी तारीफ करें हम कम हैं इनके डाड़ी ने इनको पढ़ाया ममी साइद इनकी बच्पन में डौर डेथ हो गई थी और जो जमीनी था जमीन था वो बेज के इनको पढ़ाया वो वहां से लंडन से पढ़के आने के बाद इन्होंने शादी नहीं किया 45 एर्स की हैं और सेवा और मेडिकल कॉलेज खोर के सबकी सेवा कर रही हैं और पढ़ाई के लिए जिसके पास नहीं रहता है ये हमारे यूप में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो शेवा भाओं में एकदम लीन होते हैं तो इनकी जो शेवा देखके ना मुझे बहुत अच्छा लगा और ये बहुत अच्छे काम कर रही हैं कारे कर रही हैं और ये भी नौमी या और अश्टमी के दिन आ रही हैं और करते हैं ना कि ज तो इनके लिए भी मैं इनको भी थैंक्यू करती हूँ और ये भी आ रही है मा के दर्सन करने और जनसिवा के साथ जुड़ के कारे करने के लिए बिहार से सविता जहा इनकी हम छोटी सी दो सब्दों में लाइन कहने चाहेंगे कि ये 55 यर्स की हैं और जहारकन मुझफफर पुर्स में ऐसा था तब के जबाने में की लड़ियां बाहर निकलती नहीं थी इतना खौफ था कि लड़ियों को घर से निकलने नहीं दिया जाता था और घर से उठा के लेके जाते थे बंदू किनों के इन्होंने कई ऐसी लड़ियों को बचाया है और आज ये पढ़ी लिखी नहीं है लेकिन इनके अंदर जो गुण है वो हिंदूस्तान में नहीं हिंदूस्तान के बाहर भी धमाल करके रखा है कुरसिया का काम बुनाई का काम पैंटिंग का काम सारी पैंटिंग बैग पैंटिंग मतलब इनकी जो ये सामान है जो प्रोडेक्ट ये बनाती है उसको देखके तो दिल खुश हो जाता है तो ये करके उन्होंने अपने जीवन का सफर आगे किया और उसमें लोगों को जोड के काम भी कर रहे हैं और ये भी हमारे साथ जोड के कारी करना चाहती है तो सविता जाजी आपको बहुत सारी शुपकामना है और आप आ रहे हो आप सब का स्वागत है और बनारस यूपी से रंजना राय ये लेडिस पुलिस इस्पेक्टर है इन्होंने पढ़ाई कि इनके डायडी ममी माता पिता ने बहुत मुस्किल से पढ़ाया पढ़ाने के बाद आशा हो कि उनके पास दहेज देने के लिए पैसे नहीं थे और इनकी बारात वापस चली जाती है ये छोटा सा एक और एक लड़की के लिए जब बारात वापस जाती है तो समाज का क्या वर्ताओ होता है लोगों का क्या वर्ताओ होता है लोगों के मतलब कितने ताने कितने सब कुछ सह के इन्होंने एक मतलब बहुत बड़े लेवल पर एक फोर इस्टार लेडिस इस्पेक्टर है ये और इन्होंने फिर शादी नहीं की और उसके बाद सेवा में जुड़ कम Где हजारों लड़कियों की शाधी नोने कराई हो गई और कितनी लोगों की दुआ इनके साथ और बहुत सारे कारी अच्छे करना चाहती हैं और जंशेवा के ना रत्री में जंशेवा के पावण पर पर पे जंशेवा के सा जुड़ के बॉम्बे आके जन सेवा की कारियों के साथ जुड़ के सेवा करना चाहती है तो हम आप सब का धन्यवाद करते हैं बहुत शारी शुबकामनाएं और मेरे लिए बहुत बड़ी बात है गरू की बात है कि आप जैसे महान लोग हमारे साथ जुड़ रहे हो और हम कोई सम्मान के घुखे नहीं है हमें कोई एवाड नहीं चलिए हमें सिर्फ और सिर्फ सेवा करनी है सेवा एक ऐसा है कि आप अपने अंदर आतमा से अगर आपको तकलीफे हो चुकी है आप सामने वाले के तकलीफ और प्राब्रों को देख सकते हो तो ऐसी बहने हमारे साथ जुली है, जो सेवा और भाव और धर्म और कर्म को जानती है ऐसे तो बहुत से चेहरे हैं, जो दिखते कुछ और है, होते कुछ और है और हमें आपका प्यार और आशिरवाद हमेशा मिलता रहे जन सेवा आपके साथ हमेशा था है और रहेगा और फिर से नवरात्री की धेरशारी शुब कामना है आपको नमस्कार